दोस्तों, टीवी सीरियल्स में इंट्रस्ट रखने वाला शायद ही कोई ऐसा शक्स होगा जो भी नेत्री द्रिश्ची थामी से अंचान हो। अब नेत्री द्रिश्ची थामी है ही इतनी ब्यूटीफूल और टैलेंटिट जो अपने हरकेदार से दर्श्ची को का दिल जीते में कोई कसर नहीं छोड़ती। हाला कि काफी समय से द्रिश्ची थामी टीवी इंडर्स्ट्री से दूर है जिनने आखिरी बार सिलसिला बदलते रिष्टों का में देखा गया था। पर अब खबरे हैं कि आपके टीव इंडर्स्ट्री की खुबसूरत अधाकारा एक बार फिर से कमबेक करने वाली हैं। जी हाँ, गीत हुई सबसे पराई, मदुबाला और परदेश में है मेरा दिल जैसे कई लोग प्रियाश्योस में काम करके मशूर हुई अभी नेत्री, द्रिश्ची धामी इन सभी सीरियलों के जरीए दर्श्टों का खूब एंटर्टेन करने में सफल सावित हुई थी। इन किरदारों के जरीए इन्होंने दर्श्टों के बीच इतनी गहरी चाप छोड़ी कि दर्शक इन्हें हमेशा से ही परदे पर देखने के लिए एकसाइटेट रहते थे। पर अफसोस इन सभी सीरियलों को करने के बाद अभी नेटरे दर्श्टों के लिए इन्डस्ट्री से दूरी बना ली थी। जिने आकरी बार सिलसिला बदलते रिष्टों का सीरियल में नंदिनी के किरदार के रूप में देखा गया था। और इस सीरियल के ओफ एर होने के बाद से ही दर्शक इने टीवी पर देखने के लिए डिमाज करने लगी थे। पर अब तक शायद अबिनेतरे दृष्टिधामी के हाथ में कोई बड़ा प्रोजेक्ट नहीं आया था। मगर अब ख़वर आ रही है कि दृष्टिधामी को एक वैब सीरीज के लिए कास्ट किया गया है। हाला कि उस वैब सीरीज का नाम अच्छी से फानलाइस को नहीं हुआ लिकिन खयास लगाए जा रही है कि ज़स्ट वैब सीरीज में दृष्टिधामी के एंट्री होने वाली है वह कोई और नहीं बलकि ब्रोकन बट ब्यूटिफुल थ्री है जिसके अब तक दो पार्ट आ किया जा रहा है हाला कि यह वैब सीरीज वरवरी में लॉंच की जाएगी जिसमें अभी नेता सिधार शुकला ने तो इस वैब सीरीज में काम करने के लिए हामी बढ़ दी है लेकिन अब तक दृष्टिधामी का कोई भी कन्फरमेशन नहीं आया है तो दोस्तों क्या भी द सी से जुड़ी ऐसी और मसालेदार खबरों को चानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले